आज हम बात करने चारे हैं 5 Laws of Library Science जो के रंगानाथन ने पेश किये तो सबसे पहले हम इसका इंट्रोड़क्शन रीड आउट कर रहे हैं इंट्रोड़क्शन में 5 Laws of Library Science is a theory proposed by S.R. रंगानाथन in 1931 सर्रंगानाथन ने 1931 के अंदर 5 Laws उनकी थियोरी पेश की detailing the principles of operating a library system इसके अंदर library system को operate करने के लिए इसके बुनियादी सुलों की details जो है सर्रंगानाथन ने दी है 5 Laws of Library Science are called the set of norms, percepts and guides to good practice in librarianship जो 5 Laws of Library Science के हैं ये एक standard perception के बुनियाद पर guidance दी गई है कि librarianship field की practice को अच्छे से अच्छा सर अंजाम किया जाए सर अंजाम दिया जाए ताके user और faculty member को अच्छे से अच्छी services मिल सके Many librarians of worldwide accept them as the foundation of their philosophy Dr. S.R. Ranganathan conceived the 5 Law of Library Science in 1924 जो librarian world-wide है इन बुनियादी फिलासाफी लाइबरेंशिप को accept किया है और उनों ने ये rule accept करते हुए इनको accept भी किया है रंगानाथन ने conceived किये ते ये 5 Law of Library Science in 1924 के अंदर ये statement embodying these law were founded in 1928 ये जो law की statement पहले formulate हुई 1928 के अंदर इस law were first published in Ranganathan classic book entitled 5 Laws of Library Science in 1931 ये 5 Laws जो Library Science की एक मशहूर किताब सररंगानाथन ने published करवाई इसका first edition 1931 के अंदर जिसका नाम था 5 Law of Library Science उसके बाद हम बात कर रहे हैं इन तमाम Laws के उपर के जो ये 5 Law हैं सररंगानाथन ने दिये वो ये हैं नमबर वन इसका जो लाह है books are for use books are for use ये जो पहला लाह है ये describe करता है कि ancient time medieval time और some modern times के अंदर books जो होती थी वो restricted होती थी close access के अंदर books available होती थी और आने वाले user या faculty member या visitors को वो किताब बहुत ही मुश्किल से मिलती थी उनका time भी खर्च होता था और close access भी होती थी तो तकरीबन ये समझ लें के बहुत बड़ी restrictions थी उनको restrictions को हचाने के लिए रंगानाथन का ये first law है के books are for use किताबें जो हैं वो इस्तमाल के लिए हैं तो ये law इसी लिए उन्होंने सोच समझ कर पहला ला इससे रखा के restrictions हटाई जाएं एवरी रीडर हिस और हर बुक हर एक यूजर चाहे फीमेलो चाहे जैन सो तो उसके लिए पढ़ने वाले के लिए किताब होनी चाहिए तो पहले जो है फ्यूडलिजम जमाना था मेडिवल भी पिरेड बाद चाहत किंगडम्स थी तो वो अपने मनपसंद हजरात को बुक्स देते थे तो आम यूजर को बुक्स अवेलेबल नहीं हुआ करती थी तो उन्होंने ये लापेश किया कि हर रीडर के लिए किताब होना चाहिए ना कि मकसूस बंदों के लिए बुक्स होने चाहिए थर्ड ला एवरी बुक इट्स रीडर हर बुक का रीडर होता है जैसे के कुछ ऐसी मकसूस नाधर नायाब किताबे थी जो वे वो छुपा कर रखते थे पढ़ने वालें को देते नहीं थे उस टाइम के अंदर तो उन्होंने ये भी नजर में रखा कि हर किताब का पढ़ने वाला होना चाहिए ऐसे के नहीं कि कुछ किताबें जो है वो पढ़ने लिए ना दी जाएं उन पर highly restrictions ना हो उन पर restrictions हटाई जाएं नहीं कि वो आर्काइव में पढ़ी रहें तो ये भी ला टाइम के हिसाब से implement हो चुका है देन फॉर्थ ला से टाइम आफ दा रीडर्स रीडर्स का जो है टाइम महफूस करें बचाएं क्योंकि उस जमाने में shelfing arrangement, classifications और proper staff, qualified staff नहीं हुआ गरता था तो ये आजकल facility available है, open access system भी है और classified shelf arrange भी है maintenance भी होती है, stacks भी, books की available होती है, उनके बाद classified arrange भी है, authorize भी है classified package log इनके साथ attach होता है, ताके वो user का time बचे और circulation section से आसानी से user को कम समय के अंदर वो किताब available हो सके, then sixth law जो library science का है, ये जो deal का रदा library is a growing organism, क्योंकि पराने जमाने में library की growth बहुत कम हुआ करती थी, पर आजकल के दोर के अंदर library के books के लिए annual budgets भी रखा जाता है, ताके library के books के अंदर साल बसाल इजाफा होता रहे और पढ़ने वालों को नहीं और update books मिलती रहें, पराने weeded material पराने books को weed out किया जाए, ताके नए आने वाले material को जगा मिल सके, library के अंदर तो ये law भी आजकल implement हो रहा है, worldwide उमीद करता हूँ ये पांच हो law और इनकी जो theory हमने आपको दिये या बताईए, वो आपको पसंद आएगी आगे हम बात कर रहे हैं, जैसे ही जमाना गुजरता गया, other new laws of library science के भी सामने आते गए इन में से जो छटा law आया है, वो है every reader, his library ये जो law पेश किया है, James Arden ने ये law recently, 19 के अंदर आया है, तकरीबन इसको भी 20 साल हो चुके हैं उसके बाद जो ये law आया है, every writer, his contribution to library हर एक writer की contribution होती है, library के अंदर books देने के लिए, तो ये भी law, कॉर्मेन और पेवी ने मिलकर बनाया जो अभी recognized law है, उमीद करता हूँ, आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी, और इसको like and subscribe भी करते रहे हैं अगर आपको कोई सवाल है, तो आप comments में सवाल भी कर सकते हैं, thank you very much for watching this video